कि इंटर्नल स्ट्रेक्चर और मॉनोपॉट स्टेम पहले वाले वीडियो में ने बताया आपको कि डाइकॉट स्टेम के इंटर्नल अनाटोमी के बात करें कि अनाटोमी जब अपन स्ट्रेक्शन कटिल करते हैं उसका टिया संपस्ट उसमें कौन-कौन से टीशू दिखाए द देते हैं और क्या अंतर है थोड़ा सा क्वा डाइकौट के स्ट्पेम में तो इंटर्नल अप्र की बात करें तो यहर्ष जाती है डाइकोड़ में बिकूटिकल पर प्रीजयंट था और यहां पर एपिडर्मिस भी पाए जाती है इसके नीचे की तरब जो है लेयर इसको बोलते एपिडर्मिस आउटर मोस्ट लेयर जो है सबसे आउटर मोस्ट लेयर कौन सी है एपिडर्मिस के नीचे होता है हाइपोडर्मिस अधस कचा तो यहां पर जो हाइपोडर्मिस है पर यह मोनोकोर्ट पाधकों में एपिज पत्री पाधकों यह जो हाइपोडर्मिस है है यह इसप्लर कायमा टीशू का रखार होता है पहले भी बता आया है की शिंपल टीशू तीन प्रकार के है एक तो है ब्रदू तक पेरेंट काइमा टीशू पेरेंट काइमा टीशू लिविंग टीशू होते हैं जिनमें इंट्रस अलुए स्पेस पाया जाते हैं पतली वित्ती वाले होते हैं लिविंग होते हैं दूसरे हैं कॉलेंट काइमा टीशू यह भी लिविंग होते हैं और मै काईमा में क्या है कि सुरू में होते हैं लेकिन इनके पिस्ती पर लिगनीन का जमाव हो जाता है लेकिन यह तो हाइपोडर्विस जो मॉनोकॉड स्टेंब में है वो इसक्लन काईमा की बनी हुई होती है जबकि डाइकोड इस्टेंब की बात करें यह क्लोरें काईमा की बनी हुई है यहां पर मोनोकॉड में की बनी हुई होती है नेक्स की आगे जो देखते हैं तो यहां पर कॉटन दिखाए देता है हाइपोडर्मिस की नीचे होता है कॉटेक्स लेकिन यहां पर जो ग्राउंटी सिस्टम है पूरा का पूरा जिसमें कॉटेक्स है पूरा कि यहां पर नहीं है कि यह कोटेक्स है यह परिसाइक्स है यह इस प्रकार का डिफ्रेंशिेट नहीं है साहरे की सारी कोशी कई कैसे प्रकार की एक ही प्रकार की होंगी और सब के खास बात ये है कि यहां पर जो वैस्ट कुलर वंडल है। कि दाइकॉर्ट में जो बैस्कुलर बंडल थे वो सब किसमे थे एक रिंग में वेवस्ती थे सारे कैसे थे एक रिंग में यह रिंग में वल्य में पाए जाते हैं यहां पर जो बैस्कुलर बंडल्स है वो किस प्रकार के है इसके टाड बिक्रे हुए है पूरे बैस्कुलर ब यու स सबसे बड़ी बात कि मॉन बेसकुला बंडल ही उन्हें हु एक। इस्चिल प्रकार करें पर जाते हैं विक्रॉय फखुरी पर जाते हैं। जो बेश्कुला बंड़स होंगे वो जाईलम है और बाहर की तरह फ्लोयम एक फिर्चा पर पाई जाते हैं लिए ओगया kawlaeta प्रकार का ओंजोइंट कोलेटरल दोनों ही डाइकॉट हो या मोनेट कोड़ दोनों में Educonja, Collator पाया थे, लेकिए सब्से बड़ी बात कि यहां पर जो Vascular Bundles है, वो 집ka Open प्रकार के है, वापन नहीं, Close प्रकार के है, यहां Vascular Bundle किस प्रकार के है? Close, बंध है, जबकि Dicot में जो Vascular Bundles थे, वो उपन थे, आपन का मतलब ये था कि Vascular Bundles के बीच में Cambium उपस्तित थी, क्या थी राइकोट प्लांट में Cambium पाय जाती थी, इसलिए वो ओपन थी, मोनोकॉट पादफों में Vascular Bundle के जायलम फ्लोईम के बीच में Cambium नहीं पाय जाती, Cambium नहीं पाय जाने के कारण Vascular Bundle कौन से होंगे, क्लोज प्रकार के पाय जाते हैं, क्लोज है, वेस Cambium नहीं पाय जाती, Cambium नहीं होने के कारण Secondary Growth नहीं होती, Secondary Growth नहीं होने कारण Secondary Gelium फ्लोईम नहीं बनते, इस कारण से आपने देखा होने का तना पतला होता है, जबकि Dicot Plants के तने हैं बहुत ही मोटे होते हैं क्यों उनकी Secondary Growth के कारण, जायलम बहुत अधिक मात्राम अंदर बनता है, Secondary Flames कम मात्राम बहार बनता है, और वो व्रोध के कारण इसकी मोटाई देजर बढ़ती जाते हैं, तो Monocot Plants में कैसे होंगे बैस्पुल बंडल, Conjoint, Collateral और Closed प्रकार के, तीसरा कि यहाँ पर जो बैस्पुल बंडल्स है, वो एंडार्क होंगे, यहाँ भी एंडार्क है, और Dicot में भी एंडार्क है, अथाद Protozylum जो है वो केंदर की और होगा, Protozylum जो कोशिका線 है वो केंदर की और, Metazylum भाहर परिजी की और होगा, पहले बनने वाला जो प्रोटो जाइलम है उसकी स्थिति केंद्र की ओर होगी और बाद में बनने वाले जो कोशिकाएं हैं जो बड़ी आकार की कोशिकाएं मेटाजाइलम है वो बहर परीधी की ओर होगा जो मेसा फायो केंदर में कैंदर की और मेसा क्टार्ण कारण में कहा जाएके एंडर को सबसे पहले बनेवाला प्रोटम कांपर यह केंदर की और यह आला करने करण यह कंद equiv न 이렇게 की और परिजी की और है इस प्रकार की स्थिति को कहा जाता है एंड डार्प कि ग्राउंड टीशू की बाद की जाए तो ग्राउंड टीशू में बिवेदन नहीं है बचा दिया यह बैस्कुल सहां देखी जाए तो यह जो बैस्कुल कि की बैस्के जाता है तो बंडल से परिवस्विट है कि अधी गेरें रहती है और यह जो कोशिकाय वो किस प्रकार की है इस क्लेरेड का एमय प्रकार की होती है द्रड़ उत्तक्ति इस कोश्काय दुबार एक बार देखें तो यह सबसे बड़ी बात यहां पर यह ध्यान रखती है कि मोनोकोड डाइकॉट में कोटव में excellour hair पाय जाते हैं जिन्हें tricoms कहा जाते हैं यहां कर ट्राइकॉम होते हैं tricoms नहीं पाय जाते हैं stem hair उनपस्सित है सबसे बाइप क्यूटिकल की लेयर होगी और इसके क्यूटिकल के नीचे epidermis पाय जाता है epidermis सबसे outermost layer है और protective है यहां जब एपिडर्मिस के नहीं से हाइपोडर्मिस पाया जाता है यह जो हाइपोडर्मिस है यह स्क्रेंड काइमा टीशू का बना हुआ होता है यहां लेकिन मोनोकॉर्ट में पूरा स्क्रेंड काइमा का बना हुआ होगा ग्राउंड टीशू में विवेदन नहीं होता है, जनर्नल कॉर्टेक्ट हो, एंडोडर्मी, पैरिसाइकल, मेडूला, मेडूल रेस, इस प्रकार कोई विवेदन नहीं पाया जाता है खर देखें यहाँ पर बैस्कुल बंदल तो सबसे एसी बाती है कि से बैस्कुल बंदल जो बिखरे हुए है, वहाँ डाइकॉर्ट में इग्रेंग में पाया जाते हैं, यहां बिखरे हुए विखरे होने के साथ वह कहा जाता है अटेक्स तो इसे बेस्प्लोबंदल विखरे हूए ज्लिपित यह सब्सक्म होती है तोड़ा सा प्रोटो जैलम बिल्कुल अंदर होगा इसको एंडर विस्की कहा जाएगा कि ये अंडार, प्रोटोजालम अंदर, मेटाजालम भार परजी की और होगा और क्लोज, सबसे बड़ी बात यहाँ पर कि मोनोकॉट स्टेम क्लोज प्रकार के बैस्पुल बंडल पाए जाते हैं क्लोज का मतलब है कि वहाँ पर केम्बियाम अनुपस्टिस होती है अठा दित्तक ब्रद्दी नहीं पाए जाती है तो सबसे बड़ी बात क्या है कि बैस्पुल बंडल है वो क्लोज होंगे ओंजॉइंट, कॉलिट्रल, एंडार्ग, ये डाइकॉट स्टेम में हो या मोनोकॉट में स्टेम है वहाँ बैस्पुलर बंडल एक रिंग में पाया जाती है बैस्पुलर बंडल बिक्रे होने के कारण इनको अटेक्ट स्टील परकार का कहा जाता है और डाइकोट स्टेमेक रिंग में होने के कारण उसको यू स्टिल प्रकार के वैस्टिल कहा जाता है ठीक यह सारा सुप्र है ठीक थेंक यू